हेलो दोस्तों स्वागत है आपका लेब के लिए चैनल में दोस्तों इस चैनल में आपको लेब से रिलेटेड इन्फोर्मेशन मिलते रहे हैं दोस्तों आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि बलड ट्यूप कितने परकार की होती है उनका नाम क्या है उनमें कौन सा टेस्ट लगाया जा सकता है दोस्तों हम पहले बात करते हैं केटू एडिटे ट्यूप की जिसका कलर पलपल होता है इससे हम CBC, ESR, H1C टेस्ट, PTH, Blood Group, Malaria, G6, PD जैसे टेस्टों को कर सकते हैं दोस्तों इस ट्यूप से हम Only Whole Blood के टेस्ट ही लगा सकते हैं दोस्तों नेक्स्ट हम बात करे हैं Plain While की दोस्तों इसमें किसी परकर का Anticogulant नहीं होता है इस वाइल से हम Biochemistry और Serology टेस्ट लगा सकते हैं जैसे LFT, RFT, Lipid Profile, Electrolite, Hormones, Vidal और Elijah जैसे टेस्टों को लगा सकते हैं दोस्तों नेक्स्ट अकर हम बात करे हैं Sodium Fluoride वाइल जिसको हम Sugar वाइल भी कहते हैं दोस्तों इसका यूज हम Glucose और Lactate टेस्टों को लगाने के लिए करते हैं जिसमें Blood Sugar Random, Blood Sugar Fasting और Blood Sugar PP जैसे टेस्टों को करते हैं दोस्तों आगे है Lithium Heparin वाइल जिसका यूज हम TB Gold टेस्ट, Ammonia टेस्ट, आजी टेस्टों में करते हैं दोस्तों नेक्स्ट हम बात करे हैं PT वाइल के जिसको हम Sodium Citrate वाइल भी कहते हैं दोस्तों इसमें हम PT INR का टेस्ट, D-Dimer, APTT और जो हमारे Plotting Factor होते हैं Plotting Factor साइट 12 होते हैं उन टेस्टों को लगा जाता है फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेंगी जल्दी सबसे सरल और सबसे आशान बासा में थेंकि दोस्तों